ऍम ए final फर्स्ट पेपर के फर्स्ट चैप्टर का जो भाग है, राजस्थान का ऐतिहासिक भूगोल। आज हम बच्चों राजस्थान की ऐतिहासिक भूगोल के बारे में पर्याप्त चर्चा करेंगे कि राजस्थान के ऐतिहासिक भूगोल की क्या क्या विशेषताएँ रही हैं क्या क्या उसकी लक्षण हैं और किस कारण से राजस्थान का जो भूगोल है वो अपना एक अलग स्थान रखता है। सारे राजस्थान के लिए पहले एक नाम का प्रयोग होना नहीं पाया जाता है। उसके कितने ही भागों के प्राचीन तथा मध्य युग में भिन्न भिन्न नाम थे और उसके कुछ विभाग अन्य प्रदेशों के अंतर्गत आते थे। जैसे वर्तमान बीकानेर और जोधपुर के ज़िले महाभारत काल में जांगल देश कहलाते थे। कभी कभी इनका नाम कुरु जांगला और माद्रेय जांगला भी मिलता है, जो कुरु और मद, मद्र के पड़ोसी देशों के नाम से संबंधित था। इसकी राजधानी अहिछत्रपुर थी, जिसको इस समय नागौर कहते हैं। बीकानेर के राजा इसी जंगल देश के स्वामी होने के कारण अपने को जंगलधर बादशाह कहते थे। बीकानेर राज्य के राज चिन्ह में जय जंगलधर बादशाह लिखा मिलता है। जांगल देश का भी वर्णन हमें प्राप्त होता है। जांगल देश के आसपास के भाग को सपाद लक्ष्य कहते थे, जिस पर चौहानों का अधिकार था। इन्हें इसीलिए सपाद लक्ष्य नृपति भी कहते थे। जब उनके राज्य का विस्तार हुआ तो राज्य की राजधानी शाकंभरी सांभर नाम से जो आज पुकारी जाती है, हो गई और वे शाकंबर शाकंबरेश्वर कहे जाने लगे। जब इनकी राजधानी अजमेर हुई, तब इनके राज्य विस्तार में मारवाड़, बीकानेर, दिल्ली और मेरवा, मेवाड़ के बहुत से भाग सम्मिलित थे। प्राचीन काल में उत्तरी भारत में कुरु, मत्स्य और सूरसेन बहुत विस्तृत राज्य थे। अलवर राज्य का उत्तरी विभाग कुरु देश के, दक्षिणी और पश्चिमी मत्स्य देश के और पूर्वी विभाग सूरसेन देश के अंतर्गत था। भरतपुर और धौलपुर राज्य तथा करौली राज्य का अधिकांश भाग सूरसेन देश के अंतर्गत था। सूरसेन राज्य की राजधानी मथुरा, मत्स्य की विराट, जिसे वैराट कहा जाता है, और कुरु की इंद्रप्रस्थ थी।
उदयपुर राज्य का प्राचीन नाम किव था, जिसकी राजधानी मध्यमिका थी। आजकल मध्यमिका को नगरी कहते हैं, जो चित्तौड़ से सात मील उत्तर में है। वहाँ पर मेव जाति का अधिकार रहा, जिससे उसे मेदपाट या प्रागवाट भी कहा जाने लगा। अथवा सतत रूप से वहाँ के शासक म्लेच्छों से संघर्ष करते रहे, अतएव इस देश को मेद अर्थात म्लेच्छों को मारने वाला की संज्ञा भी दी गई है। इसी कारण इसका नाम मेदपाट भी पड़ा। डूंगरपुर बांसवाड़ा के प्रदेश को वागड़ कहते हैं। आज यह भाग उसी नाम से जाना जाता है। जोधपुर के राज्य को मरु और फिर मरुवार और मारवाड़ कहा जाने लगा। जोधपुर के दक्षिणी भाग को गुर्जरत्रा कहते थे और सिरोही के हिस्से की गणना अर्बुद अर्थात आबू देश में होती थी। जैसलमेर राज्य का पुराना नाम माड़ था और कोटा और बूंदी जो पहले सपादलक्ष के अंतर्गत थे, हाड़ौती कहलाने लगे। झालावाड़ राज्य और टोंक के छबड़ा, पीरावा और सिरोंज मालवा देश के अंतर्गत माने जाते थे। इसी प्रकार भौगोलिक विशेषताओं को लेकर भी राजस्थान के कुछ भागों के नाम रखे गए थे, जैसे कि माही नदी के पास वाले प्रतापगढ़ के भूभाग को कांठल कहा जाता था। कांठल कहने का कारण ये था कि भौगोलिक स्थिति में प्रतापगढ़ का जो आकार बनता है, वो अपने शरीर के अंग के कंठ के समान बनता है। और चूँकि उस मानचित्र में, जो राजस्थान का मानचित्र है, उसमें प्रतापगढ़ का जो एक रेखांकन मिलता है, वो कंठ की तरह से, कांठल की तरह से मिलता है, इसलिए उसे कांठल कहा गया, क्योंकि यह माही नदी के कांठे अर्थात किनारे का था, इस कारण भी इस भाग को कांठल कहा गया। प्रतापगढ़ और बांसवाड़ा के बीच के भाग में छप्पन ग्राम समूह थे, अतएव इस भाग का नाम छप्पन कहलाने लगा। डूंगरपुर और बांसवाड़ा के बीच के भाग को मेवल और देवलिया और मेवल के निकटवर्ती प्रदेश को मुढोल मंडल कहते थे, क्योंकि वह एक स्वतंत्र मंडल था। भैंसरोडगढ़ से लेकर बिजोलिया के पठारी भाग को ऊपर नाल कहते थे। जरगा और रागा के पहाड़ी भाग हमेशा हरे भरे रहते थे, एते उसे देश हरो कहा जाता था। उदयपुर के आसपास पहाड़ियाँ होने से उस प्रांत को गिरवा कहते थे। गिरवा शब्द बना है, गिरी से बना है। गिरी का अर्थ होता है पहाड़, पर्वत श्रृंखलाएँ। ऊपर के वर्णन से स्पष्ट है कि जिस देश के भूभाग को आजकल हम राजस्थान कहते हैं, वह किसी विशेष नाम से कभी प्रसिद्ध नहीं रहा। मुगल इतिहासकार मुगल इतिहासकार राजपूत शब्द को वचन के लिखने में राजपुत्रों का प्रयोग, राजपूतों का प्रयोग किया करते थे। इसी आधार पर संभवतः गोंडवाना, तेलंगाना आदि के ढंग पर अंग्रेज़ी में इस राज्य का नाम राजपूताना रख दिया गया होगा। राजपूताना का तात्पर्य है राजपूतों का देश। राजपूताने के प्रथम और प्रसिद्ध इतिहास लेखक कर्नल जेम्स टोड ने पुरानी बइयों के अनुसार इस राज्य का नाम रजवाड़ा या रायथान दिया है, जो राजाओं या उनके राज्यों का सूचक है। ख्यात लेखक अलग अलग राज्यों के लिए जिनके वे आश्रित थे, रायथान शब्द का प्रयोग करते थे। आगे चल, आगे चलकर हम देखते हैं कि सारे राज्य के लिए इस लौकिक रूप को बदलकर राजस्थान प्रयुक्त किया जाने लगा और आज भी इकाई के रूप में इसी नाम से विख्यात है। इसी कारण से राजस्थान के जो एकीकरण के जो चरण थे कि किस तरह से संयुक्त राजस्थान के बाद में राजस्थान नाम रखा गया, वह भी आधुनिक राजस्थान के द्वारा समझा जा सकता है। भौगोलिक अवस्था। राजस्थान आकार में विषम त्रिकोणीय त्रिभुज है, जिसके उत्तरी, पश्चिमी, दक्षिणी और पूर्वी कोणों में बीकानेर, जैसलमेर, बांसवाड़ा और धौलपुर की सीमाएँ मिलती है। इसके पश्चिम में तथा उत्तर पश्चिम में पाकिस्तान, उत्तर पूर्व में पंजाब, उत्तर पूर्व और पूर्व में उत्तर प्रदेश और पूर्व में ग्वालियर और दक्षिण के मध्य प्रदेश और गुजरात है। यह समूचा राज्य लगभग तेईस पॉइंट तीन डिग्री से तीस पॉइंट बारह डिग्री उत्तरी अक्षांश और 69.30 डिग्री से 78.17 डिग्री पूर्वी देशांतर के बीच फैला हुआ है। इसका क्षेत्रफल लगभग एक लाख बत्तीस हजार एक सौ सैतालीस वर्ग मील है। इस राज्य की आंतरिक स्थिति पर जब नजर डालते हैं तो इसकी बनावट के आधार पर इसके पाँच प्राकृतिक भाग में दिखाई देते हैं। पर्वतीय प्रदेश, पठारी भाग, मैदानी हिस्सा, मरुस्थलीय भाग और नदी, नदियों का भाग। यदि इन प्राकृतिक भूभागों की जलवायु, वर्षा और वनस्पति और उपज के संदर्भ में अध्ययन किया जाए तब यह स्पष्ट हो जाएगा कि राजस्थान की भौगोलिक अवस्था का प्रभाव ऐतिहासिक घटनाओं और यहाँ के राजनीतिक तथा सांस्कृतिक जीवन पर विशेष रूप से परिलक्षित होता है। जितनी भी संस्कृतियाँ हैं उनमें हम देखते हैं कि भौगोलिक स्थिति का बड़ा प्रभाव वहाँ पर दिखाई देता है। यह स्थिति राजस्थान के भौगोलिक प्रभाव में भी देखी जा सकती है। पर्वतीय प्रदेश। राजस्थान की पर्वत श्रेणियाँ इस राज्य को दो प्राकृतिक भागों में विभक्त करती है, जिनको पश्चिमी और पूर्वी विभाग कहते हैं। ये श्रेणियाँ अरवली पर्वत के नाम से प्रसिद्ध है। इसकी प्रमुख श्रेणी राजस्थान के ईशान कोण से प्रारंभ होकर नैऋत्य कोण तक चली गई है। ये पहाड़ श्रृंखलाबद्ध उदयपुर, बांसवाड़ा, डूंगरपुर तथा प्रतापगढ़ में चौड़े हो गए हैं और आबू में गुरु शिखर पर सबसे ऊँचे हैं। उसकी एक श्रेणी मांडलगढ़ से चलकर बूंदी, कोटा, झालावाड़ तक फैल गई है।
जोधपुर में वे अरवली विलग पहाड़ियों के रूप में तथा जैसलमेर में ऊँचे टीलों के रूप में दिखाई देते हैं। ये पर्वतमालाएँ और पहाड़ी घाटियाँ उन आदिम निवासियों के लिए सुरक्षा का साधन बन गई, जो जनजातियाँ कहलाती है, भील, मीणा, मेर, गरासिया आदि कहे जाते हैं। इन भागों में रहते हुए इन जातियों ने अपने आप को बाहरी संपर्क से अलग रखा, जिससे वे एक लंबे समय तक अपनी संस्कृति को, अपने सामाजिक रीति रिवाजों को अपने ढंग से परिवर्तित और संवर्धित करने में सफल हो सके। उनका जीवन पर्वतों और जंगलों में रहने के कारण एकांत प्रिय और बड़ा उदात्त बन गया। उनके रक्षा के साधन और युद्ध के तरीके भी विलक्षण थे, जिनका उपयोग महाराणा कुंभा, सांगा, प्रताप, चंद्रसेन, महाराणा राज सिंह और दुर्गादास राठौड़ ने इन जनजातियों के, इन आदिवासियों के, इन वनवासियों के सहयोग से विदेशी आक्रमणकारियों को परास्त करने में इनके सहयोग से सफलता भी प्राप्त की। इन जातियों के सहवास से राजपूतों में भी रहन सहन तथा युद्ध शैली में स्थानीय गुणों को इस तरह अपना लिया कि ये उनके आचरण और उनके व्यवहार के एक अंग से बन गए। वैसे तो पहाड़ी प्रदेश कुछ एक जंगली जातियों तथा नए राज्य संस्थापकों की बस्तियों के लिए कुछ सीमा तक तो उपयोगी हो सके, परंतु जहाँ तक व्यापार, वाणिज्य, खेती और उद्योग में लगी हुई जातियों का संबंध था, वे इन भागों में अधिक संख्या में नहीं बस सकी। ऐसी स्थिति में ये प्रदेश अधिक जनसंख्या को आज़ाद करने में सक्षम नहीं हो सका। इसका परिणाम यह हुआ कि पर्वतीय प्रदेश जनसंख्या के विस्तार विचार से विशेष रूप से आबाद नहीं हो सके, उनकी जनसंख्या बढ़ नहीं सकी और उनकी बस्तियाँ जो थी वो छितरी छितरी और दूर दूर बसी रही, घनी आबादी में उनका परिवर्तन नहीं हो सका। इस संपूर्ण पर्वतमाला का राजस्थान के जीवन पर गहरा प्रभाव पड़ा है। अरवली की पश्चिमी और केंद्रीय मेखला इतनी घनी और दुर्गम है कि इस भाग के दूसरे भाग में आक्रमण होने की कम संभावना रही। जिस व्यक्ति के पास इस भाग के संकरे मार्गों का अधिकार रहा है, उसने अपने भूभाग को शत्रुओं से सुरक्षित रखने में सफलता प्राप्त की। मेवाड़ में होने वाले आक्रमण पश्चिम से न हो सके, क्योंकि अर, अरवली अरावली की इधर वाली श्रेणियाँ ऊँची और सरलता से पार नहीं की जा सकती थी। इसी तरह हाड़ौती में फैली हुई अरवली और पहाड़ियाँ देश की सुरक्षा के लिए पर्याप्त थी। अबुल फजल ने इस बाग की पर्वत श्रेणियों को ऊँट गर्दन कहकर दुर्गम कहा है। मेवाड़, मारवाड़ और हाड़ौती के रणस्थलों में जब विदेशियों ने स्थानीय सैनिकों से टक्कर ली तो उन्हें विफलता का सामना करना पड़ा। स्थानीय शासक आक्रमणकारियों की सशक्त सेना का भी मुकाबला घाटियों, गिरिगमरों, पहाड़ियों के दर्रों, चोटियों की सहायता से कर पाए थे। योधेय, मालव, शिवी आदि जातियाँ प्राचीन काल में तथा मेवाती, राठौड़, सिसोदिया और चौहान मध्य युग में अपने शत्रुओं को पहाड़ी स्थिति के कारण हरा सके, उन्हें भगा सके और उन्हें यहाँ पर अधिकार जमाने का मौका न दे सके, जिससे, जिसके लिए इतिहास के कई ऐसे उदाहरण हमारे सामने हैं। उनमें सबसे बड़ा उदाहरण हमें हल्दी घाटी का युद्ध का मिलता है कि जिसमें एक विशाल मुगल सेना भी मेवाड़ पर आक्रमण करने के बावजूद भी मेवाड़ पर अधिकार नहीं कर सकी और हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप को विजयसी प्राप्त हुई। अब दूसरा अब जो वर्णन है, इसका पठार है। राजस्थान का पठार चित्तौड़ से बेगू, बिजोलिया, मानगढ़ और हाड़ौती के निकटवर्ती भूभाग में फैला है। अधिक ऊँचा न होने, एक स्थान से दूसरे स्थान में चौड़ा होने तथा उपजाऊ होने के नाते पठारी भाग का बड़ा महत्व है। इसकी केंद्रीय स्थिति में इसके अंतर्गत बड़े नगरों की स्थापना, धर्म स्थानों के निर्माण और राजनीतिक प्रभुता को परिवर्तित करने में बड़ा योगदान दिया है। चौहानों और उनके पीछे तुर्क, मुगल और अंग्रेज़ी शक्ति को सुदृढ़ बनाने में उनका बड़ा योगदान रहा है। तीसरा स्थान है मैदान। प्राकृतिक विभागों में उपजाऊ मैदानों में राजस्थान की आर्थिक तथा सामाजिक स्थिति को एक नई then दी है। ये मैदान नदियों के तटीय भागों तथा पहाड़ियों की चौड़ी घाटियों में मिलते हैं। मेवात का दक्षिणी भाग जयपुर, किशनगढ़ तथा अजमेर से मालवा की सीमा के भूभाग उपजाऊ मैदान है। इसी क्षेत्र में आबादी घनी है और बड़े पैमाने पर यहाँ के निवासी खेतों, पशुपालन, व्यापार तथा विविध प्रकार के व्यवसाय में लगे हैं। इस पठारी भाग को निश्चित रूप से युद्ध की स्थितियों में आर्थिक संकट से गुजरना पड़ा था और यहाँ पर कई जन हानि और पशुधन की हानि भी हमें युद्धकालीन स्थितियों में देखने को मिलती है। आखिरी भाग है रेगिस्तान। सबसे बड़ा प्राकृतिक भाग राजस्थान का रेगिस्तान है, जो उत्तरी छोर से गुजरात की सीमा तथा अरावली के पश्चिमी भाग में फैला हुआ है। इसके अंतर्गत जोधपुर, बीकानेर और जैसलमेर का अधिकांश भाग सम्मिलित है। प्राचीन जैन ग्रंथों और मुगल तवारीखों में इस रेतीले भाग का वर्णन मिलता है, जिसमें पानी और वनस्पति का अभाव प्रमुख है। इस कमी से यहाँ की आबादी नगण्य है। कोसों यात्रा करने पर कहीं कहीं गाँव और पानी की सुविधा मिलती है। पशुपालन यहाँ का प्रमुख व्यवसाय है। पानी के सूखने पर बस्तियाँ उजड़ी हुई भी मिलती है। ऐसा माना जाता है कि काल, बहुत ही पूर्व काल में सरस्वती नदी यहाँ पर बहा करती थी। ये सरस्वती नदी का बहाव क्षेत्र था और सरस्वती नदी के अंतर्लुप्त हो जाने के पश्चात ये सारा जो क्षेत्र है वह रेतीला हो गया, इसलिए इसका नाम रेगिस्तान पड़ा।
नदियों की स्थिति। राजस्थान में नदियों के बहाव से उसके चारों ओर के ढलाव का अनुमान हो सकता है। उत्तर पश्चिमी ढलान की नदियों में सरस्वती और दृषद्वती प्रमुख है, जिनके आसपास प्राचीन भारतीय संस्कृति का विकास हुआ। समयांतर में ये नदियाँ सूख गई और अब यहाँ केवल बरसाती नदी के रूप में घग्गर बहती दिखाई पड़ती है। दक्षिण पश्चिमी ढलाव की नदी में लूनी प्रमुख है, जो इस भाग की अधिक उपज का साधन है। सबसे बड़ी नदी चंबल, जिसे चर्मण्वती भी कहा जाता है, जो मध्य भारत में चलकर राजस्थान के उत्तरी पूर्वी भाग में बहती हुई यमुना में जाकर के मिलती है। इसकी सहायक नदियों में बनास, जिसे वर्णनाशा, बेड़च, खारी आदि है। दक्षिण की नदियों में माही, सोम और जाखम है, जो बड़ी तेज़ी से पहाड़ी भाग में बहती है। इन नदियों के आसपास प्राचीन काल में अनेक संस्कृतियों का विकास हुआ। आसपास के भाग उपजाऊ होने से समृद्धि के केंद्र भी इनके किनारे विकसित हुए। अनेक राज्यों की सीमा निर्धारण में इनकी एक राजनीतिक महत्व भी रहा। माही, बांसवाड़ा और डूंगरपुर की ओर खारी, उदयपुर और अजमेर मेरवाड़ा की सीमा रेखा थी। जब प्रारंभ में राजस्थान में नई संस्कृतियों का विकास और संक्रमण हुआ तो नदियों के मार्गों से बड़ी सहायता मिली। आक्रमण के समय नदियों के किनारों ने आक्रामक सेनाओं को मार्गदर्शन देकर प्रस्थान में सुविधा पैदा की। मुगलों के आक्रमणों में बनास और चंबल के बहाव का बहुत बड़ा योगदान रहा है कि जिन्होंने युद्ध के कई परिणामों को बदला है। जलवायु और वनस्पति राजस्थान के जनजीवन में जलवायु और वर्षा का अपना महत्व है। यहाँ की जलवायु विशेष रूप से शुष्क है और अधिकांश भागों में वर्षा का अभाव अधिक रहता है। उपज की कमी होने के कारण इस पर विदेशी आक्रमणकारियों को यहाँ अपना अधिकार स्थापित करने में उत्साह कम रहा। मारवाड़ की विजय के उपरांत जैसा कि शेरशाह सूरी ने कहा था कि मैं एक मुट्ठी पर बाजरे के लिए हिंदुस्तान की सल्तनत खो देता तो इससे यहाँ की उपजाऊ को लेकर के स्थिति स्पष्ट हो जाती है कि यहाँ पर फ़सल की दृष्टि से ज़्यादा फ़सलें यहाँ पर पैदा नहीं होती। जलवायु की विषमता के कारण बाबर खानवा के बाद राजस्थान के भीतरी भाग में बढ़ने से उसने अपनी उपेक्षा ही दिखाई थी। परंतु राजस्थान में बड़े सूखे भाग जो हैं, चित्तौड़, कोटा, बांसवाड़ा आदि अधिक वर्षा के कारण भी प्रसिद्ध है, जहाँ पर अधिक वर्षा होती है। इन भागों की वनस्पति स्थानीय उद्योगों को बढ़ावा देने वाली है। यहाँ पर इन जंगली भाग होने के कारण आखेट के लिए भी इन स्थानों को उपयोगी माना गया है। इस प्रकार राजस्थान की प्राकृतिक स्थिति में विविधता होते हुए भी एक एक सूत्रता के दर्शन होते हैं। पर्वत श्रेणी का सिलसिला, नदियों का बहाव, मरुस्थल का फैलाव, इसके एक कोने से दूसरे कोने तक प्रसारित होने से समूचे प्रदेश को एक सूत्र में बांधता है। प्राचीन काल में राष्ट्रीय संगठन के तत्व तथा मध्यकालीन युग का स्वतंत्र प्रेम राजस्थान के जनजातीय जीवन के मुख्य अंग इसलिए बनने, बन पाए कि यहाँ भाषा, धर्म और आचार विचार के बंधन बड़े दृढ़ रहे, जनजीवन की संकीर्ण दृष्टि से ऊपर उठाने में ये सफल रहे।
सबसे बड़ी विशेषता भौगोलिक और राजनीतिक संबंध में यह स्पष्ट है कि भौगोलिक स्थिति राजनीतिक सीमाओं के निर्माण में बड़ी सहायक रही। अगर राजस्थान में घुमक्कड़ जातियाँ हैं या ऐसी पेशेवर कौमें हैं जो खेती या वाणिज्य में लगी हुई है तो इसमें उनके आसपास का वातावरण जिम्मेदार है। इसके लिए भौगोलिक स्थितियाँ हैं कि जिसके कारण उन्हें उस तरह का कार्य करने की प्रेरणा और उनकी सहायता प्राप्त हुई और उसमें उनको अनुकूलन लगा। इस प्रकार खाना, पीना, रहना आदि का भी अधिकांश संबंध स्थानीय वनस्पति और भौगोलिक स्थिति और फ़सल की उपज पर निर्भर करता है। दक्षिणी राजस्थान की जलवायु को लेकर के ये कहा जाता है कि यहाँ के जो उपज होती है उस पर उसी का प्रभाव होता है। साथ ही वस्तुओं की उपलब्धि और संकोच से यहाँ के निवासियों में शौर्य और स्पष्टवादिता के गुण भी हैं। एक संघर्ष करने की जो प्रवृत्ति है, एक कष्ट सहिष्णुता की जो प्रवृत्ति है, वो यहाँ के निवासियों में आसानी से देखी जा सकती है। इसी कारण से हम देखते हैं, इसी कारण से हम देखते हैं कि इन चीज़ों का प्रभाव जो है इतिहास में काफ़ी पड़ा है और एक जुझारूपन जो है, वो जुझारूपन इस धरती पर हमें देखने को मिलता है, क्योंकि जो विभिन्न आक्रमण जो हुए हैं और ऐसे मध्यकाल में हम देखें कि सल्तनत काल में भी और मुगल काल में भी भारत के अधिकांश क्षेत्रों पर उनका अधिकार हो गया था जो विदेशी जातियाँ आई थी। लेकिन राजस्थान के राजपूताना जिसको कहा जाता था, उस क्षेत्र पर को पूरा जीत पाना कभी किसी शासक के लिए संभव नहीं हुआ। और मेवाड़ विशेष करके इसके अपवाद के रूप में हमेशा रहा है। बच्चों, कल हम पढ़ेंगे कि राजस्थान की भौगोलिक स्थिति का क्या इतिहास पर प्रभाव पड़ा है और इसके और भी जो घटक हैं, उनका अध्ययन करेंगे। नमस्कार।